अस्सलामुअलैकुम, मैं जुलेखा अरफात जुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा मटन की ग्रेवी जिसका नाम है तंदूरी मटन टिक्का मसाला। बहुत ही मज़ेदार झटपट घर के हाजिर मसालों से रेस्टोरेंट से बेटर बनती है, ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मटन की रेसिपी बनाते हैं आज की। चलिए, इस मज़ेदार सी मटन की रेसिपी के लिए मैं कुकर का इस्तेमाल कर रही हूँ, उसमें गोश्त को गलाने वाली हूँ। आप चाहें तो पतीली का इस्तेमाल कर सकते हैं। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए। दो टेबलस्पून जितना तेल डाल दीजिए। इसमें डाल दीजिए साढ़े सात सौ ग्राम मटन बोनलेस, इसकी चर्बी निकाली हुई है, दो तीन पानी से धो के नितारने मैंने छन्नी के ऊपर साइड पर रख दिया था। अच्छा, वैसे इसके पीसेस मीडियम कराइएगा, मेरे थोड़े छोटे हैं लेकिन आप बड़े थोड़े कराइएगा। अब इसमें डाल देती हूँ मैं आधा छोटा चाय का चम्मच नमक या स्वाद अनुसार डालिएगा, थ्री फोर्थ छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, थ्री फोर्थ टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स हो जाए तो इसमें डाल दीजिए एक छोटे चाय का चम्मच टिक्का मसाला और इसके साथ साथ डेढ़ छोटा चाय का चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आपका स्पाइसी हो तो कम डालिएगा, और वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर डाल दीजिए। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे फास्ट या मीडियम आंच पर भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक है ना मटन का कलर चेंज नहीं हो जाता। जब मटन का कलर चेंज हो जाए तो इसमें थ्री फोर्थ कप या एक कप जितना पानी डाल दीजिए और इसे मिक्स करके इसे ढक कर तकरीबन एक सीटी फास्ट आंच पर खिला लीजिए। जब एक सीटी हो जाए स्लो आंच करके 10 से 12 मिनट तक स्लो आंच पर पकने दीजिए। 12 मिनट हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए बंद। अगर आपके पास टिक्का मसाला नहीं है तो कोई बात नहीं, वो आप स्किप कर दीजिएगा और वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला डालने के बजाय एक छोटा चाय का चम्मच डाल दीजिएगा। 10-11 मिनट हो गए थे तो मैंने चूल्हा कर दिया बंद। अच्छा प्रेशर निकल जाए तो इसको खोल लीजिए और आप देख सकते हैं पानी तो है इसमें। तो अब हम कम्प्लीटली इसे फास्ट आंच करके बार-बार चलाते हुए ड्राई कर लीजिए। ये देखिए ऐसे जब हल्का हल्का ग्रेवी दिखे आपको तब आप क्या कीजिए, नींबू का रस डाल दीजिए। मैं आधे नींबू को निचोड़ कर डाल देती हूँ, आप आपके स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। चला लीजिए और कम्प्लीटली इसे ड्राई आउट कर लीजिए हमारे मटन के पीसेस को। थोड़े मटन के पीसेस बड़े होंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। मैंने तकरीबन ग्यारह मिनट तक ही स्लो आंच पर रखा था क्योंकि अभी हम जितनी देर पका रहे हैं ये पानी भी सुखा रहे हैं तो मटन तो पक ही रहा है, तो उसमें वो मटन ज़्यादा पक ना जाए ना, इसके लिए मैंने दस ग्यारह मिनट ही इसे स्लो आंच पर रखा था। चलिए मैं चूल्हा कर देती हूँ बंद। कंप्लीटली हो गया है मटन ड्राई आउट। तो साइड पर वाटी रखी है उसे रख दीजिए। इसमें गरम करा हुआ कोयला रख दीजिए। अच्छा, जो कुकर का ढक्कन है आप अगर वही ले रहे हैं तो मेरी तरह गैस्केट निकाल लीजिए उसकी और रबड़ निकाल लीजिए मेरा मतलब है, और क्विकली ये कोयले के ऊपर तेल, घी या मक्खन डालें और ढक दीजिए और इसे एज it is side पर रहने दीजिए। तो ये डूंगार यानी कि कोयले का टांडा जाएगा तो ऐसा टिक्का वाला फ्लेवर आएगा ना।
मैंने पहले ही दो बड़ी साइज़ की प्याज थी उसे तेल में डाला और फ्राई कर लिया। अच्छी फ्राई हो गई, लाइट गोल्डन ब्राउन हो गई तो नितार कर निकाल लिया और साइड पर रख दिया। आप देख सकते हैं अच्छी ठंडी हो गई। ये तकरीबन एक कप है, मिक्सर जार के अंदर डाल दीजिए और तकरीबन ये तीन टेबलस्पून गाढ़ी दही भी डाल दीजिए। और इसे एक्चुअली मैंने पीस लिया है, लेकिन इसके साथ साथ आपने डालना है सोलह सत्रह काजू। तो मैंने बीच में खोल कर मुझे जब याद आया तब मैंने उसे डाला है और डालकर इस तरीके से पीस लीजिए। अगर चाहिए पानी डालने जैसा लगे तो बेशक थोड़ा सा एक दो टेबलस्पून जितना डाल दीजिएगा और इसे पीस कर साइड पर रख दीजिए। वही तेल के अंदर मैं थ्री फोर टेबल स्पून जितना अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देती हूँ। उसे डालकर बहुत अच्छे से भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक कच्चेपन की खुशबू नहीं चली जाती। जब कच्चापन चला जाए तो यहाँ पर डाल देती हूँ मैं चार टमाटरों को पीस के, आप चाहें तो पांच टमाटर भी डाल सकते हैं। अब इसे तब तक भुनिए जब तक पानी सूख नहीं जाता और तेल नहीं छूट जाता। जब ऐसा हो जाए तो नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार। दो छोटे चाय के चम्मच धनिया पाउडर मैं डाल रही हूँ, डेढ़ छोटे चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आप चाहें तो दो भी डाल सकते हैं, डेढ़ छोटे चाय का चम्मच भुना पिसा जीरा पाउडर और आधा छोटे चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर। आप चाहें तो थ्री फोर छोटे चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर भी डाल सकते हैं, बट मैंने आधा डाला है क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं चाहिए। इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे भून लीजिए। थोड़ा सा पानी डालकर मिक्सर जार के अंदर मैंने चलाकर डाला है, ज़्यादा नहीं। इसे मिक्स कर लीजिए अच्छे से और इसके बाद स्लो आंच करके इसे ढककर दम पर पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक तेल नहीं छूट जाता। ये आप देख सकते हैं बढ़िया सा तेल छूट चुका है कुछ देर बाद और मसाला भून चुका है, टमाटर भी बहुत अच्छे से भून चुके हैं। अब डाल दीजिए जो प्याज और काजू वगैरह पेस्ट पीस के रखा है वो सारा डाल दीजिए। चूल्हा फास्ट या मीडियम आंच कर दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक हल्का हल्का तेल छूटने ना लगे। जब आपको लगे कि हल्का हल्का तेल छूटने लगा है तो इसके ये जो मिक्सर जार के अंदर है ना, मैंने चलाकर पानी ले लिया है। ये तकरीबन वन फोर्थ कप से थोड़ा ज़्यादा ही है, आधे कप से कम है। इसे चलाकर डाल दीजिए और इसे भी मिक्स कर लीजिए। अच्छे से मिक्स हो जाए स्लो आंच कर दीजिए और ढककर इसे पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक तेल नहीं छूट जाता और मसाला नहीं भून जाता। चलिए कुछ देर बाद आप देखेंगे तो इस तरीके से तेल छूटने लगा है, मसाला बढ़िया सा भून चुका है। आप देख सकते हैं बढ़िया सा जब तेल छूटा है तो अब यहाँ पर ये जो हमारी मटन के पीसेस हमने साइड पर वो रखे थे, ये डूंगार हटा दीजिए, यानी कि कोयला हटा दीजिए और कोयला फेंक दीजिए। स्टील की बाटी मत फेंकिएगा, उसे साइड पर रख दीजिए। और हम ये जो मटन के पीसेस हैं ये सारे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर सारे हमारी ग्रेवी के अंदर डाल दीजिए। मिक्स कर लीजिए। चूल्हा मीडियम पर है और इसे तकरीबन एक दो मिनट तक मसाले में जो मटन है इसे भून लीजिए। तो मसाले में मटन का फ्लेवर आएगा, मटन में मसाले का फ्लेवर आएगा। अब जब तेल छूटने लगे तो यहाँ पर मैं पानी ग्रेवी यानी कि अपने हिसाब से डाल देती हूँ। मैंने एक कप डाला है, आप चाहें तो थ्री फोर्थ कप डालें, आप चाहें तो एक कप से ज़्यादा डाल सकते हैं, बट मैंने एक कप डाला। इसे चला लीजिए और इसमें उबाल आ जाने दीजिए। मुझे हल्का नमक कम लग रहा है तो मैं थोड़ा नमक एडजस्ट कर लेती हूँ। अच्छा उबाल आ गया तो स्लो आंच करके इसे ढककर दम पर पाँच छः मिनट तक पकने दीजिए।
चलिए छः मिनट हो चुकी है और मैं आपको बता देती हूँ क्या बढ़िया सा मसाला भून चुका है मटन के साथ, और जो मटन जो भी हल्का कच्चा था वो भी पक चुका है पूरी तरीके से, तेल छूट चुका है। तो अब इसमें मैं डाल देती हूँ, मैंने भूनी है कसूरी सूखी मेथी को और उसे छोटी दो छोटी चाय के चम्मच थी, उसे भूनकर हाथों की मदद से क्रश करके डाल दिया। और ये बाज़ार की मलाई है, मैंने चार टेबल स्पून ली है, आप ज़्यादा भी ले सकते हैं या कम भी ले सकते हैं। आप चाहें तो दूध के ऊपर की मलाई भी ले सकते हैं। इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए, नमक चख लीजिए, अगर एडजस्ट करने जैसा लगे तो एडजस्ट कर दीजिए। इसे चला लीजिए और इसे स्लो आंच करके ढककर तीन चार मिनट तक दम पर पकने दीजिए। जब तीन चार मिनट हो जाए तो ये बन गई हमारी बढ़िया सी, तेल देख सकते हैं आप छूट चुका है, और ये बन गई बढ़िया सी tandoori mutton tikka masala की ग्रेवी। इसे बढ़िया से एक प्याले में निकालें और गर्मा गर्म इसे सर्व कीजिए। आप चाहें तो रोटी पराठा, फुल्का, बटर नान, रुमाली रोटी किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। वैसे मैंने बटर नान के साथ सर्व किया है, तो गर्मा गर्म मैं इसे निकाल रही हूँ और सैलड्स वगैरह के साथ सर्व कर रही हूँ। वैसे स्पाइस इस रेसिपी में अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए इस वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगी तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। अगर आप ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। इसी तरीके से बहुत सारी मटन की ग्रेवीज मैंने मेरे रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड की है, आप लोगों के लिए पूरा प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहां चेक कर लीजिएगा। तो हाँ, बस फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।